Hi guys, welcome to our Bright Education YouTube channel. तो बच्चे देखिए, आप लोग का डिमांड था कि Patra lekhan, Patra lekhan जो फाइव मार्क का आएगा सिलेबस के अंदर था। आप सिलेबस को ज़रूर नोट डाउन कीजिएगा, उसको रीड करना है आप लोगों को। तो देखिए, Patra lekhan जो फाइव मार्क का था, तो वहाँ पे Patra lekhan क्या क्या आता है, तो कुछ कैटेगरी है, डिवाइड किया गया है Patra lekhan के अंदर। मैं पहले बोलना चाहता हूँ, ये देखिए एक नॉर्मल लेटर है। हम्म, ये Patra lekhan है, अपने जीवन का लक्ष्य बताकर मामा जी को एक पत्र लिखना है। ये मामा जी के पास एक, या ये यहाँ पे ये भी हो सकता है, मामा जी के बाद पिताजी भी हो सकता है, माता जी भी हो सकता है, भाई भी हो सकता है, कहीं भी कोई भी फ्रेंड भी हो सकता है। तो उसकी जो कैटेगरी है, उसका जो फॉर्मेट है, बिल्कुल इसी तरह आपको रेडी करना है। हम्म, तो मैं बोल रहा हूँ उसी तरह। तो अपने जीवन का लक्ष्य बताकर मामा जी को पत्र जो लिखना है, आप पिताजी के पास भी लिख सकते हैं, सेम फॉर्मेट सेम रहेगा। इसके बाद और कुछ पत्र है, जिस तरह एप्लीकेशन राइटिंग, वो एक्चुअल में एप्लीकेशन है, वो पत्र बोला नहीं जाएगा। वो होता है कि दो दिन की छुट्टी के लिए आवेदन, जिसको बोला जाता है आवेदन पत्र। इसके बाद और एक लेटर आ जाता है, जिस तरह पेयजल की आपूर्ति, बिजली कट हो गई है, ग्राम मतलब अधिकारी के पास, जल अधिकारी के पास, बिजली अधिकारी के पास आपको एक लेटर लिखना पड़ता है, पत्र लिखना पड़ता है, तो उसकी जो फॉर्मेट है अलग होती है। तो चलिए ये दिखाते हैं हम, अपने जीवन का लक्ष्य बताकर मामा जी को एक पत्र। यहाँ से शुरू करना है, बिल्कुल एग्जाम में इसी तरह अटेम्प्ट करना है, बिल्कुल सेम होनी चाहिए फॉर्मेट। यहाँ मैं आपको देना है सेवा नगर गुजरात, ये मैं जहाँ पे बिलोंग्स करता हूँ वहाँ का नाम दिया हूँ। एक्चुअल में मैं यहाँ से बिलोंग्स करता नहीं हूँ, जो स्टूडेंट जहाँ से बिलोंग्स करेगा वो अपने एरिया का नाम देगा, सेवा नगर गुजरात। आप हो सके तो आप यही आ, बिल्कुल कॉपीराइट कीजिए, मैं जो दे रहा हूँ उसी तरह लिख लीजिए, उसी तरह ही लिखना है, क्योंकि वहाँ का जो एग्जामिनर है आपको देखने आएगा नहीं कि आपका घर या तो दिल्ली है या महाराष्ट्र में रहते हैं या गुजरात में है, वो देखने नहीं आएगा। बस फॉर्मेट को ही वो समझेगा कि हाँ स्टूडेंट के अंदर ये टैलेंट है कि नहीं, वो फॉर्मेट सही ढंग से लिख रहा है कि नहीं। सेवानगर गुजरात, दिनांक लिखना है, दिनांक ग्यारह जून। बिल्कुल कोई बच्चा जो है ग्यारह जून को जगह ग्यारह ग्यारह जीरो सिक्स इस तरह बैठाना नहीं है, टू थाउजेंड एटीन ये ऐसा नहीं है। अभी देखिए ट्वेंटी यहाँ पे मेंशन करना है, टू थाउजेंड ट्वेंटी, ठीक है, एटीन देना नहीं है। हम्म, मैं एटीन दिया हूँ क्योंकि मेरे पास यह ऑलरेडी पहले से था, मैं दो सालों से इन लेटर को यूज़ कर रहा हूँ। मेरे जितने स्टूडेंट हैं सभी को ये लेटर दिया गया, उन लोगों ने ninety five, ninety nine, eighty five तक मार्क लाया। बिल्कुल मेरे जो फॉर्मेट दिया जाता है वही उन लोग लिखते हैं जाके एग्ज़ाम में। तो देखिए यहाँ पे देखिए, हम्म, श्री परम पूज्य माता जी सॉरी मामा जी मामा जी है तो मामा जी लिखना है, माता जी देने से माता जी लिखना है, पिताजी पिताजी, आपको सबसे पहले परम पूज्य लिखना ही पड़ेगा। सादर प्रणाम प्रणाम भी देना है उनको। हम्म, इसके बाद रिस्पेक्ट देने के बाद मामा जी प्रणाम, आपका कोई पत्र, मामा जी प्रणाम मैं पहले बोल दिया, यहाँ पे जरूर एक कोमा दीजिएगा, कोमा छूटा हुआ है तो वहाँ पे कोमा लगाइएगा। आपका कोई पत्र नहीं मिला, सोचा मैं एक पत्र लिखूं। मैं यहाँ कुशल हूँ, आशा है आप भी कुशल होंगे। मेरा पढ़ाई अभी ही समाप्त हुआ है, मैं अब एक अच्छी शिक्षक बनना चाहता हूँ। हम्म, कारण मैं गांव के गरीब बच्चे को स्कूल नहीं जा सकते, कारण हम्म, कारण यहाँ पे मैं नहीं, यहाँ पे मेरे दीजिएगा, यहाँ पे एक वर्ड छूटा गया है, मेरे मेरे मेरे, ठीक है। तो जो छूटा है, जो मिस हो रहा है वो मैं आपको बोल रहा हूँ, लिख लीजिएगा। कारण मेरे गांव के गरीब बच्चे जो स्कूल नहीं जा सकते उन्हें मैं शिक्षा देना चाहता हूँ, इसके लिए आपका अनुमति चाहिए। आप अपना जवाब पत्र के द्वारा दीजिएगा। बहुत अच्छी बात है, यहाँ पे बोला गया है कि आपका जो थिंकिंग है, आपका जो सोच विचार है, आप ज़रूर मुझे भेजिएगा। आपका भगीना, यहाँ पे भगीना कोई लड़की है तो भगिनी लिखेगी। एक्चुअल में देखिए यहाँ पे एक्स वाई दिया गया है ना, हाँ आप नाम मेंशन कर सकते हैं, बस आपका जो टाइटल है, जो सरनेम है, वो मेंशन करने की ज़रूरत नहीं। आप नेम को मेंशन कीजिए। आपका नाम मान के चलिए जे राकेश है तो सिर्फ राकेश शर्मा वर्मा लिखने की ज़रूरत नहीं, आप बिल्कुल राकेश नाम दे सकते हैं, अपनी टाइटल को देने की ज़रूरत नहीं। ये एक्स वाई बिल्कुल अच्छा दिखता है नहीं, आप ज़रूर अपना नाम मेंशन कीजिएगा, लेकिन वहाँ पे टाइटल मेंशन करने की ज़रूरत नहीं है। तो ठीक है, ये एक पत्र था, मैं आपको और इसी तरह और एक पत्र दिखाता हूँ। ये लक्ष्य के ऊपर था, एम्स के ऊपर। यहाँ पे देखिए, ये ये आप मत सोचिए कि ये पत्र मैं कहीं भी उठा के दे दे रहा हूँ। देख सकते हैं आप दो हज़ार अठारह, टू थाउजेंड एटीन मैं ये कलेक्शन करके रखा हूँ। ये मैं बहुत सारा पुराना पेपर है जो आपके मैट्रिक एग्जाम में आया था, उन पेपर को उठाया, वहाँ पे मुझे पाँच छः पत्र मिले जो बहुत इंपॉर्टेंट है और वही बार बार हर साल रिपीटेशन होता है, बल बिल्कुल वो लोग थोड़ी सी फॉर्मेट कर देता है। यहाँ पे माता जी के जगह पिताजी या फ्रेंड दे देगा, तो यहाँ पे तो कुछ थोड़ी बहुत चेंजिंग होता है, इसलिए उसकी जो फॉर्मेट है लिखने की कैटेगरी है सेम ही रहेगा। मैं बार बार बोल रहा हूँ। यहाँ पे देखिए ना, यहाँ पे दिखा रहा हूँ, अपने परीक्षा के समाचार देकर अपने चाचा जी को एक पत्र लिखे। क्या डिफरेंस है यहाँ पे, डिफरेंट ही क्या दिख रहा है। यहाँ पे बोला था वही जो अपने जीवन का लक्ष्य बताकर मामा जी को पत्र, यहाँ पे वही बोल रहा है, यहाँ पे वही बोल रहा है कि आप चाचा जी को पत्र लिखिए। यहाँ पे चाचा जी को लिखने बोला है, वहाँ पे मामा जी को लिखने बोला था, यहाँ वहाँ पे बोला था अपने जीवन का लक्ष्य, यहाँ पे बोला है अपने परीक्षा के बारे में। ये सब आपके ऊपर डिपेंड करेगा, ठीक है। तो आप आ, क्या हुआ अपने सोच के ऊपर लिखते हैं, लेकिन फॉर्मेट जो होती है हमेशा सेम रहेगी। Patra lekhan यहाँ से ये, ये आप लिख सकते हैं एग्जाम में, ऐसे यहाँ पे डॉट लाइन दीजिएगा Patra lekhan. छः नंबर का उत्तर, देखिए एग्जाम में भी इसी तरह आपको लिखना है, बिल्कुल सिक्स नंबर का उत्तर, उसके बाद इस तरह देना है, एरो देना है, यहाँ पे एक अंडरलाइन देना है कि Patra lekhan, आप पत्र लिख रहे हैं, नीचे से यहाँ से शुरू करिएगा। यहाँ भी मैं थोड़ी नाम और चेंज कर दिया, गांधीनगर नई दिल्ली।
मैं बिलोंग्स करता हूँ गांधीनगर नई दिल्ली के। दिनांक 12 फरवरी 2018 नहीं देना है, 20 देना है। श्री परम पूज्य चाचा जी, वहाँ पे एक ही फॉर्मेट था, आप लोग ज़रूर देख सकते हैं वहाँ का जो फॉर्मेट था ये वाला। वहाँ पे देखिए परम पूज्य माता जी था, तो यहाँ पे यहाँ पे मैंने लिखा परम पूज्य चाचा जी, तो वहाँ पे कोई चेंज किया नहीं मैंने। सादर प्रणाम, वहाँ भी प्रणाम दिया था, यहाँ पे एक कोमा लगाना भूल गया, कोमा आप जरूर लगा दीजिएगा, कोमा लगा दीजिए। चाचा जी सादर प्रणाम, यहाँ भी कोमा लगाना है। हम्म। आपका बहुत दिनों से याद आ रहा था, सोचा एक पत्र लिखूं। मैं यहाँ कुशल हूँ, आशा है आप भी कुशल होंगे। सेम, मैंने कोई चेंजिंग किया नहीं, इसीलिए चेंज नहीं किया ताकि एक ही पत्र से आपका दो तीन पत्र रेडी हो जाए, एक ही पत्र से आप दो तीन लिख सके, इसलिए मैंने चेंज किया नहीं। मेरा परीक्षा अभी ही समाप्त हुआ, यहाँ से थोड़ी बहुत चेंज होगी क्योंकि जो जो सब्जेक्ट दिया गया है उसी सब्जेक्ट के ऊपर मैं अभी लिखूंगा। मेरा परीक्षा अभी ही समाप्त हुआ, बहुत अच्छा हुआ है। बस गणित, यहाँ पे बस दीजिएगा, यहाँ पे ऐसे टानना छूट गया। बस गणित में थोड़ी सी कठिनाई हुई थी। आप कैसे हैं, घर में सब कैसे कैसे हैं, यहाँ पे हैं दीजिएगा, कैसे से हैं, मतलब घर में सब कैसे हैं, इसका जवाब दीजिएगा। यहाँ पे है, हाँ मैं जहाँ पे छूटा है मैं बोल दे रहा हूँ। घर में सब कैसे हैं, इसका जवाब दीजिएगा। मैं आपका पत्र का इंतज़ार करूँगा। मैं यहाँ पे बहुत अपना थिंकिंग आप थोड़ा ज़्यादा भी लिख सकते हैं, आपकी सोच क्या है, आप जो लिख रहे हैं, आप अपने चाचा जी को और क्या आप बोलना चाहते हैं आप बोल सकते हैं। और थोड़ी बड़ी हो सकती थी पत्र, मैं थोड़ा छोट छोटा ही सोचा कि थोड़ा स्मॉल में ही लिखूँ। या आपका भतीजा, यहाँ पे मैंने बोला आपको नाम मेंशन करना है, थोड़ी बहुत मेंशन कीजिएगा, थोड़ा अच्छा कर लीजिएगा और अच्छा दिखेगा। तो बाय the way यही दो पत्र मैं आपको दिखा रहा हूँ, इसके बाद और आपको चाहिए तो दिखाऊंगा। जिस तरह जन्मदिन की शुभकामनाएं देते हुए पत्र लिखना है, उसके बाद बिजली कट हो गई है, आपको पढ़ाई में असुविधा हो रहा है, ये इसके ऊपर एक पत्र लिखना है। पेयजल की आपूर्ति के लिए आपके यहाँ पे पेयजल ग्राम जो पंचायत है वो आपको पेयजल आपूर्ति नहीं कर पा रहा है, अध्यापक के लिए आवेदन पत्र लिखना है। इस तरह का अभी बहुत सारा पड़ा हुआ है, मैं ज़रूर लिखा दूंगा। तीन चार अभी भी पत्र पड़े हुए हैं तो ज़रूर आपको दिखा दूंगा। तो बाय the way मैं आशा करता हूँ आपको बहुत हेल्प हुआ होगा। तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन को दबाइएगा, इस तरह का बहुत हेल्पफुल वीडियो लाते रहूँगा। शेयर ज़रूर कीजिएगा, ठीक है। अभी वीडियो अगर अच्छा लगा है तो लाइक ज़रूर करना है, कमेंट आपकी क्वेरी कुछ भी है नीचे कमेंट करके क्वेरी अपने कोई भी कमेंट बॉक्स में अपनी क्वेरी को रखिएगा, मैं ज़रूर उसको आपकी कोई भी प्रॉब्लम है हेल्प करने के लिए मैं कोशिश करूँगा हमेशा, ठीक है। तो बाय बाय, टेक केयर।